आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो ये खबर बहुत बड़ी नहीं थी, लेकिन अब बहुत बड़ी हो गई है। पहले खाली आर्टिकल्स, पहले मतलब एक लाइन मैंने देखी थी, मुझे लगा शायद ऐसे ही है, बट अब तो आर्टिकल्स पे आर्टिकल्स छपने लगे हैं मेरे भाई। तो बात करेंगे Kangana Ranaut को क्यों थप्पड़ मारा गया। Kangana Ranaut को थप्पड़ मारा गया, चांटा मारा गया चंडीगढ़ airport पे। यह है Kangana Ranaut, ये है सुखविंदर कौर जिनके ऊपर आरोप लगा है, और ये कुछ इस तरीके की तस्वीरें सामने हैं, वीडियोस मैंने नहीं लगाई हैं। तो क्या पूरा प्रकरण है, इस पर हम नजर डालेंगे, लेकिन उससे पहले CRIME AFFAIRS को आप सब्सक्राइब करें। जबलपुर मर्डर केस, जब दो नाबालिगों ने अपने पेरेंट्स की हत्या कर दी और उसके बाद वहीं लाश पड़ी थी, वहां संबंध बना है, मतलब हिला देने वाला केस, उसको मैं आज कवर करूंगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ और आर्टिकल्स एडिटोरियल्स के लिए आप हमारी स्टडी Glows डॉट कॉम को विजिट करें, वेबसाइट जो है। बहुत जल्द हमारी ऐप आ जाएगी, तो चिंता लेने की जरूरत नहीं, जिनको कोर्स चाहिए वहां से भी अवेल कर सकते हैं और वेबसाइट से भी। तो अब क्या हुआ है कि Kangana Ranaut जो कि हाल ही में मंडी से जीती हैं, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में चार सीटें थी और चार की चार जो है वो बीजेपी को मिली। विक्रमादित्य को लगभग पांच लाख वोटों से हराया। हिमाचल प्रदेश में बीजेपी की वेव चली, एक लहर चली है, जिसका फायदा बीजेपी को हुआ, राइट। तो Kangana Ranaut जो है वो सांसद बन गई हैं। बहुत सारे एक्टर्स जो हैं, हेमा मालिनी से लेकर सनी देओल, काफ़ी लोग सांसद रहे हैं। हालांकि इनको रिपोर्ट कार्ड जरूर लेना चाहिए कि आपने किया क्या है, ठीक है। बहुत से लोगों ने सही भी काम किया, बहुत लोगों ने कुछ खास, एनीवे ये तो बहस की बात है। अब Kangana Ranaut कितना काम कर पाएंगी वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो अब क्या हुआ कि दिल्ली आ रही थी। अब दिल्ली आने के लिए चंडीगढ़ जो कि कंबाइंड कैपिटल है हरियाणा और पंजाब की, वहां पे Kangana Ranaut जो है वो सिक्योरिटी चेक के लिए गई। अब आपको पता है कि जब भी आप सिक्योरिटी के लिए जाते हैं तो वहां की सिक्योरिटी का जो जिम्मा है वो CISF को दिया जाता है, जो कि CAPF, central armed police force, जिसका एग्जाम यूपीएससी से होता है। जब आप इसको क्रैक करते हो तो आप असिस्टेंट कमांडेंट बनते हो, पच्चीस साल की कम उम्र में ही आप ये एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। तो उसके अंदर आता है CISF, central industrial force. जितनी जो airport होता है, जो बड़े संस्थान होते हैं ना, वहां पे जो रक्षा की जिम्मेदारी है, याद रखिए कि इंडियन आर्मी अलग है, ठीक है, और सीएपीएफ जैसे आईटीबीपी हो गया, बीएसएफ हो गया, सीआईएसएफ, ये सब सीएपीएफ के अंदर आते हैं, ठीक है। तो सीआईएसएफ जो है वो airport की सिक्योरिटी देखती है। अब सरकारी लोग हैं, सरकारी मुलाजिम होते हैं ये, तो आपको पता है कि जब आप airport पे जाओगे तो सबसे पहली वाली सिक्योरिटी में जब आप airport में एंट्री करोगे तो वहां पे आपका बोर्डिंग पास और आपकी आईडी को देखा जाता है, उसके बाद आप एंट्री कर गए। अब और सब वीआईपी के लिए भी यही होता है, ऐसा नहीं कि वीआईपी के लिए अलग से कुछ होता है, ठीक है, अनटिल एंड अनलेस आप बहुत ही बड़ी पोस्ट, प्रधानमंत्री या कुछ और, वरना आपको ऐसे ही जाना पड़ता है, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड चेक पॉइंट होता है, जब गेट के अंदर आपको एंट्री दी जाती है, वहां पे ही हादसा हुआ है, राइट। तो अब क्या होता है कि पूरा चेकिंग होती है प्रॉपर।
तो Kangana Ranaut ने एक वीडियो निकाला। अब उसमें Kangana Ranaut कह रही हैं कि बहुत सारे मुझे कॉल्स आ रहे थे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, घबराने की कोई बात नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे दो तीन चीज़ें बोलना चाहूँगी। उन्होंने कहा कि मेरे साथ बदसलूकी हुई है, मुझे सिक्योरिटी जब जब कर रही थी तो वही सुखविंदर कौर लेडी ने मुझे बहुत कस के साइड से थप्पड़ मारा, बहुत तेज़। और जब थप्पड़ मारा तो फिर आ, आ, मतलब उसके बाद तो उन्होंने कुछ नहीं कहा, लेकिन बोला कि मैं बहुत ज़्यादा चिंतित हूँ जो पंजाब में आतंकवाद फैल रहा है। अच्छा, एक और वीडियो आया जिसमें सुखविंदर कौर बाहर जाते हुए दिख रही हैं और वो कह रही हैं, चिल्ला रही हैं कि मेरी माँ वहां पे बैठी थी, क्या ये बैठेगी वहां पे, तेज तेज गुस्से में। तो अब कौन सही है कौन गलत, सीसीटीवी फुटेज की बात चल रही है। लेकिन यहाँ पे जो आर्टिकल्स मैंने पढ़े, जो मीडिया रिपोर्ट कर रही है, और सूत्र कह ये कह रहे हैं कि जब Kangana Ranaut का सिक्योरिटी चेक हुआ तो दोनों में बहस हुई, ठीक है, सुखविंदर कौर और Kangana Ranaut के बीच में बहस हुई। अब आमतौर पे क्या होता है कि जब भी आप जाते हो सिक्योरिटी चेक पे तो कोई सवाल तो पूछता नहीं है, आप जाते हो निकल जाते हो, है ना, उनको क्या लेना देना, उनका काम है सिक्योरिटी चेक करना, आपका काम है फ्लाइट पकड़ना, ठीक है, इतना फालतू टाइम तो किसी के पास नहीं है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे या तो Kangana Ranaut या फिर सुखविंदर कौर ने कुछ कहा है जिसकी वजह से दोनों के बीच में बहस हुई। अब जब बहस बहुत ज्यादा बढ़ गई तो सुखविंदर कौर ने थप्पड़ मारा, यह आरोप है, ठीक है। अब इसकी जांच जो है वो चल रही है। Kangana Ranaut ने डीजी को कंप्लेन कर दी। डीजी सबसे, डायरेक्टर जनरल सबसे बड़ा होता है। जब वो दिल्ली पहुंची तो डीजी से मुलाकात हुई। सुखविंदर कौर की अगर बात करते हैं तो ये CISF में पिछले पंद्रह सालों से हैं, कपूरथला से आती हैं। इनके जो पति हैं वो भी CISF से हैं, दो बच्चे हैं इनके, वो सुल्तानपुर से आते हैं। तो काफी लंबे समय तक इन्होंने CISF में सर्विस दी और इनका काफी क्लीन रिकॉर्ड रहा है। बताया जा रहा है कि इनका रिकॉर्ड काफी ज्यादा क्लीन रहा है, ठीक है, कोई दाग नहीं है इनके ऊपर। ये हुआ। लेकिन अब हिंसा क्या सही है? अगर थप्पड़ मारा है तो क्या हिंसा सही है? और सबसे बड़ी बात, एक सरकारी मुल-, एक सरकारी, जब आप एक सरकारी पद पे होते हो ना, तो आपके पर्सनल ओपिनियन बिल्कुल साइड में, जब आप उस यूनिफॉर्म में होते हो, आप लॉ एंड ऑर्डर से चलते हो, तो क्या ये करना सही है? आप बताओगे मुझे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। ये आपके ऊपर मैं छोड़ता हूं कि आप मुझे बताओ कि कितना सही है कितना गलत है, ठीक है। अब मारा क्यों थप्पड़, सबसे बड़ी बात यह है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो थप्पड़ इसलिए मारा है, सुखविंदर कौर का ये कहना है कि फार्मर प्रोटेस्ट हुए, किसान आंदोलन हुए, तीन किसान लॉ पारित किए गए, बाद में मोदी सरकार ने उसको वापस ले लिए। और हरियाणा में हारने की, मतलब हारने क्या, मतलब दस सीटों में से पांच पांच जो मिली ना बीजेपी को, और पंजाब में तो भी बहुत अच्छे परफॉर्मेंस रहा नहीं, किसान आंदोलन बहुत बड़ी वजह रहा। तो जो किसान आंदोलन हुए उसमें सुखविंदर कौर की मां बैठी थी और Kangana Ranaut का एक बयान था, इन्होंने ट्वीट किया था कि सौ सौ रुपए में यहाँ पे महिलाएं जो हैं वो किसान आंदोलन पे बैठी हुई हैं। तो उसी रेफरेंस में यहाँ पे सुखविंदर कौर कह रही थी कि मेरी माँ वहां पे बैठी थी, क्या ये बैठेगी वहां पे, ठीक है ना। तो ये बात हुई है।
तो मेन वजह यह है, हालांकि अभी इस पे जांच चल रही है, अब क्या होगा वो तो आगे ही पता चलेगा, लेकिन ये पूरा प्रकरण है जो वीडियो काफी ज्यादा वायरल हुए, तस्वीर बहुत ज्यादा वायरल हुई है, ठीक है ना। तो ये हिसाब किताब है। बाकी मैं नीट पे अभी दूसरा लेक्चर बनाने वाला हूं, तो यही है। बाकी CRIME AFFAIRS को आप जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको क्या लगता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.